दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel topper's academy में स्वागत है। दोस्तों, UP police re exam साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों के लिए Final Answer key के बाद कट ऑफ क्या रहेगा, क्या सभी पाली की अलग अलग कट ऑफ रहने वाली है और रिजल्ट कब आप लोगों का जारी होगा और रनिंग कब से आप लोगों की होगी और क्या कट ऑफ रहने वाली है, पूरी जो बात है आज की वीडियो में आप सभी से करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा न देर करते हुए शुरू करते हैं। दोस्तों, साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों की जो आप लोगों की परीक्षा हुई थी तेईस, चौबीस, पच्चीस और तीस इकतीस अगस्त को, उसके बाद दोस्तों Final Answer key आने के बाद अब आप लोगों की जो कट ऑफ थी वो बहुत ही डाउन हो गई है और कितनी आप लोगों की कट ऑफ जाएगी उस पर पहले हम आप लोगों से बात कर लेते हैं। दोस्तों, जहां की आप सभी यहां देख सकते हैं कि आप लोगों की ये कट ऑफ है, सामान्य की Final Answer key के बाद जो कट ऑफ है दोस्तों एक सौ अट्ठासी से एक सौ तिरानवे आप लोगों की हो सकती है। वहीं अगर हम ओबीसी की बात करें तो ओबीसी की आप लोगों की जो कट ऑफ है दोस्तों वो आप लोगों का एक सौ तिहत्तर से एक सौ अठहत्तर रहने वाली है। और दोस्तों वहीं अगर हम एससी की बात करें तो एक सौ चौवालीस से एक सौ उनचास और एससी की बात करें तो एक सौ तेरह से एक सौ अट्ठारह, यही आप लोगों की संभावित दोस्तों कट ऑफ रह सकती है। और ध्यान रखिए दोस्तों कि हर शिफ्ट का याद रखिएगा कि I think मुझे लगता है कि हर शिफ्ट की अलग-अलग आप लोगों की कट ऑफ बन सकती है दोस्तों। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं कि ऐसा संभावना है, हंड्रेड परसेंट नहीं दोस्तों, या फिर नॉर्मलाइजेशन करके ऊपर नीचे करके एक बैरियर में कहा जाए तो हर एक शिफ्ट की कट ऑफ अलग-अलग रहेगी। मैं इसलिए कह रहा हूं, इस आधार पे कह रहा हूं क्योंकि अगर जो इकतीस का ध्यान रखिएगा, जिनका इकतीस अगस्त का आप लोगों की सेकंड शिफ्ट होगा, उसमें दोस्तों सात जो क्वेश्चंस हैं वो कैंसिल किए गए हैं। सबसे ज़्यादा जो प्रश्न है इसी शिफ्ट में कैंसिल किए गए हैं दोस्तों।
अब अगर सात क्वेश्चंस कैंसिल किए गए हैं, यानी कि आपकी कट ऑफ एक सौ तिरालीस पे बनेगी, है कि नहीं? तो इस आधार पर अगर आप देखेंगे तो अगर आप एक सौ तिरालीस में, अगर मैं कहूं कि अगर आप सामान्य से हैं, अगर आप सामान्य से हैं और आपके पंचानवे क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आपके, मैं सेकंड शिफ्ट फिर से मैं बताता हूं, सामान्य के अगर आपका 31 अगस्त सेकंड शिफ्ट के अगर हैं और आपके पंचानवे छियानवे क्वेश्चंस दोस्तों अगर आपके सही हो रहे हैं तो आप लोगों का फाइनल सिलेक्शन दोस्तों हो जाएगा। रनिंग के लिए श्योर है बुला बुला जाए, इसलिए क्योंकि आपकी ये आपके पंचानवे क्वेश्चंस अगर आपके ठीक हो रहे हैं तो वो क्वेश्चंस हो रहे हैं आपके एक सौ तिरालीस में। इस बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों। तो इस आधार पर याद रखिएगा सबको नॉर्मलाइजेशन का लाभ मिलेगा, इस बात का भी आपका फर्क पड़ेगा। इसलिए मैं कह रहा हूं हर शिफ्ट का अलग अलग आप लोगों की कट ऑफ रहेगी दोस्तों। कट ऑफ का मतलब अगर आपके, अगर जैसे मैं बात कर रहा हूं कि सामान्य की अगर आप तेईस की सेकेंड शिफ्ट की, अगर तेईस अगस्त की बात करें तो अगर आपके छियानवे सत्तानवे क्वेश्चंस हैं तो आपका हो जाएगा। वहीं दोस्तों अगर तेईस अगस्त की हम बात करें, किसकी, तेईस अगस्त की बात करें तो इसमें आप लोगों के क्वेश्चंस जो हैं कैंसिल हुए नहीं हैं, एक या दो क्वेश्चंस अगर शायद कैंसिल हुआ है या नहीं हुआ है, तो उसके आधार पर, और इसमें देखिए जो तेईस अगस्त है इसमें प्रश्नों में आपको नॉर्मलाइजेशन का भी फायदा मिलेगा, क्योंकि पहली शिफ्ट थी, शुरुआत था। तो यहाँ से अगर आपके जनरल के दोस्तों चौरानवे क्वेश्चंस, याद रखिएगा चौरानवे क्वेश्चंस अगर आप के बन रहे हैं, सॉरी यहाँ पर नहीं है, तो अगर यहाँ पर आपको दोस्तों ध्यान रखिएगा तेईस अगस्त में आपके कम से कम निन्यानवे क्वेश्चंस या सौ क्वेश्चंस के लगभग काट पीट करके आपके सही होने पड़ेंगे दोस्तों। सामान्य की मैं बात कर रहा हूँ, उससे आप तीन तीन चार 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 क्वेश्चंस अगर आप ऊपर नीचे वही चार चार नंबर का करते जाने जाएं, आप लोगों की सबकी कट ऑफ हो जाएगी। तो ये अगर आपके बन रहे हैं दोस्तों तो आप लोगों को बहुत ही आ, बहुत हंड्रेड परसेंट दोस्तों निन्यानवे अगर आपके काट पीट करके बने, वो भी तेईस अगस्त, सॉरी तेईस अगस्त के फर्स्ट शिफ्ट सेकंड शिफ्ट में, तो श्योर है दोस्तों आपका सिलेक्शन पक्का है। और वही दोस्तों चार चार नंबर आप कम करते हुए चले जाइए। ओवरऑल कट ऑफ की अगर हम बात करें दोस्तों तो आप लोगों की ये जो कट ऑफ हमारी है वो सामान्य की एक सौ अट्ठासी से एक सौ तिरानवे नॉर्मलाइजेशन के बाद, ये बहुत जाएगा दोस्तों तब जाएगा। ओबीसी का आप लोगों का जो कट ऑफ है एक सौ तिहत्तर से एक सौ अठहत्तर, एससी की एक सौ चौवालीस से एक सौ उनचास और एसटी की 113 से 118 दोस्तों। और EWS की भी कट ऑफ आप लोगों की याद रखिएगा, EWS की भी जो कट ऑफ है इसी के आसपास आप लोगों की रहने वाली है। अब दोस्तों आगे हम लोग बात करते हैं रनिंग कब आप लोगों की होगी। तो याद रखिए दोस्तों, रिजल्ट आप लोगों का बहुत ही जल्द, यानी कि दोस्तों एक दो दिन में छठ से पहले आप लोगों का जहां तक कि लग रहा है कि रिजल्ट आप लोगों का जारी हो जाएगा, क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री जी ने आदेश दिया था कि अक्टूबर लास्ट तक जो है रिजल्ट को जारी कर दिया जाए। लेकिन अभी कल दोस्तों अभी आप लोगों का जो है Final Answer की जो है आप लोगों की जारी हुई है। तो प्रशासन पर भी दोस्तों जो है दबाव है माननीय मुख्यमंत्री जी का कि उनका जो है आज्ञा का हर हाल में पालन किया जाए। और उसके बाद दोस्तों महज पंद्रह दिन के अंदर आप लोगों की रनिंग, फिजिकल, मेडिकल जो है उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस जो है आप लोगों का शुरू हो जाएगा। तो आप सभी रनिंग जो है अपना करते रहिए और आपके फाइनल जो है आंसर की के बाद किस शिफ्ट में कितने नंबर आपके बैठ रहे हैं, आ, आ रहे हैं, कमेंट में अपनी राय आप ज़रूर करिएगा और आप किस कैटेगरी से हैं ये भी आप लिखना ना भूलिएगा। बाकी आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।